है, कैसे हो दोस्तों आप सब? यहाँ पे थोड़ा सा अगर फटाकों की आवाज़ आ जाएगी तो भाई माफ़ कर देना, क्योंकि भाई अभी माइक नहीं लगाया है मैंने और ये Quick REVIEW दे रहा हूँ मैं। BHOOL BHULAIYAA 3 का censor review आ चुका है दोस्तों। बहुत से मैं एक बात ज़रूर कहूँगा, BHOOL BHULAIYAA 3 को जो अंडर रेट अंडर एस्टिमेट कर रहे हैं भाई, उनके लिए ये एक झटका है। मैं जितने भी तीन रिव्यूज़ अभी Twitter पे देखने को मिले हैं, हालांकि सिंघम अगेन के भी अच्छे रिव्यूज़ आए, मैंने सुबह ही दिए उसके, आ, जो censor रिव्यूज़, कुछ Critics रिव्यूज़, यहाँ पे censor रिव्यूज़ BHOOL BHULAIYAA 3 के देखने को मिले हैं एंड बहुत ही बेहतरीन रिव्यूज़ देखने को मिले हैं, आउटस्टैंडिंग। ये एक्सपेक्टेशन सच में शायद कार्तिक के फैंस को भी थी या नहीं, मुझे डाउट है। रिव्यूज़ अच्छे आना, जो कि एक यहाँ पे सबसे पहला जो REVIEW मुझे देखने को मिला था, जो यहाँ पे उन्होंने 4.5 रेटिंग्स दिए थे, उन्होंने ये कहा था कि Kartik is outstanding in that in this film. Vidya Balan, Madhuri Dixit, the pillar of this film, many people was there. मतलब जो यार सॉरी फॉर द डिस्टर्बेंस, जो ट्रेलर में क्रिटिसाइज कर रहे थे उनको उनका जवाब मिल जाएगा। Film बहुत अलग है, ट्रेलर में जो काम दिखाया गया था, जो कॉमेडी दिखाई गई थी, Film ज़्यादा हॉरर है एंड बहुत as compare to part two, part three is much more, बोलते हैं ना एक तरीके से तरक्की वाला है, ऐसा देखने को मिला है। सॉन्ग्स काफ़ी अच्छे लगते हैं Film में, टाइमिंग अच्छी है। तृप्ति को लेके भी इन लोगों ने तारीफ़ की है, बट तृप्ति की, तृप्ति के आगे अगर हम बात करें दोस्तों, तो उनका यह कहना है कि कार्तिक और तृप्ति की जोड़ी तो डेफिनेटली बहुत अच्छी लगी है। तृप्ति is like बहुत अच्छी लगेगी बोले Film में, Film में आपको, और Film में कुछ सीक्रेट्स है जो अनएक्सपेक्टेड है, ऐसा भी बोला जा रहा है। तो ये एक फर्स्ट मुझे देखने को मिला। दूसरा यहाँ पे जो एक्स पे यानी कि Twitter पे देखने को मिला, वो उसमें यार थोड़ा सा मुझे 3 रेटिंग्स वाली थी और उन्होंने कहा था don't expect a lot from this, but yeah it's a good comic timing, मतलब जो सबके कॉमिक टाइमिंग अच्छे है, कॉमेडी अच्छी है, डायलॉग्स कॉमेडी में अच्छे हैं, हॉरर आपको डराता तो नहीं है, ऐसा भी उन्होंने कहा है। But yes there are one और two surprise packages and yes Anees Bazmee was right, there are two endings of this film, यानी कि आप दो पकड़ सकते हो एंड सीक्वेंसेस जो है वो दो है यहाँ पे, और उन्होंने क्लू ऑब्वियसली क्यों देंगे वो क्लू, तो Spoiler Free है ये। और एक था जहाँ पे 3.5 रेटिंग देखने को मिले और जो उन्होंने बोला है, जस्ट अ मिनट, या विद्या बालन और Madhuri Dixit, they both rocked, nailed it and उनका डांस की बहुत तारीफ हुई है। कार्तिक आर्यन को लेके उन्होंने ये कहा है कि Kartik becoming mature nowadays, not only as a comedy मतलब इमोशनल टच भी कार्तिक का हमेशा आजकल अच्छा है। And the best example is Chandu Champion no doubt obviously but उन्होंने कुछ फ़िल्मों के सीक्वेंस भी दिए थे। अगर मैं बात करूँ दोस्तों, तृप्ति की भी बहुत तारीफ़ हुई है। उनका यह कहना था लेकिन कि संजय मिश्रा और राजपाल यादव को और बेटर तरीके से भूल भुलैया वालों ने अभी भी यूज़ करना चाहिए। पार्ट टू का हम एक्सपेक्ट कर सकते थे कि ठीक है, थोड़ा कम बेटर वे में यूज़ किया था बट पार्ट थ्री में भी उनका कहना था I am sorry for the disturbance हाँ सॉरी सो पार्ट थ्री में भी बेटर थोड़ा सा यूज़ करना चाहिए था, ज़्यादा काम लेना चाहिए था। बाकी सॉन्ग्स आप एक्सपेक्टेशन ज़्यादा ना रखो म्यूज़िक वाइज बोल रहे हो but V F X was fabulous और डेफिनेटली वी एफ़ एक्स होंगे भाई बेटर क्योंकि वो रेड चिलीज ने यूज़ किया है। रेड चिलीज को मैं सैल्यूट मार दूँगा। बट इन ओवरऑल अगर हम बात करें दोस्तों it's not only for Kartik fans only बाकी लोगों को भी ये फ़िल्म पसंद आने वाली है। एक अच्छी कॉमेडी और हॉरर आपको ड्रामा देखने को मिलने वाला है। बाकी मैं कोई स, मुझे एक्चुअली नहीं पता है बाकी स्पॉयलर्स टेंशन ना लो। बट जितने भी कुछ अपडेट्स देखने को मिल रहे हैं कुछ चीज़ें हैं जो सच में छुपाई गई है एंड सक्सेसफुल छुपाई गई है। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। ये फ़िल्म भी धमाका करने वाली है। ये दिवाली में कुछ भी तरीके से कम नहीं है भाई। ये छोटा धमाका नहीं है आपको अगर लग रहा है तो। This is not the clash of clash ऐसा नहीं है इसका गदर वर्सेस ओएमजी या फिर एनिमल वर्सेस अपना यार कौन सी आई थी वो? सैम बहादुर। वैसा नहीं है। आप इसको उतना छोटा ना समझो मेरे भाई। समझ जाओ आप कि चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए बट मुझे Twitter रिव्यूज़ देख के मज़ा आ गया भाई। मैं दिल से खुश हूँ यार। क्यों मालूम है यार, ये Kartik is like is so humble यार। डाउन टू अर्थ है यार बंदा। एंड मैं नहीं चाहता था कि एक फ़िल्म के आगे दूसरी फ़िल्म का एकदम मतलब ना यार, दिल से मैं बुरा लग जाता मुझे। बट ये रिव्यूज़ मुझे बहुत ट्रस्ट वर्दी पर्सन ने दिया है। मैं आँख बंद करके सिंगम के भी रिव्यूज़ पे और भूल भुलैया के भी रिव्यूज़ पे भरोसा कर सकता हूँ। एंड I know हमारी पब्लिक डेफिनेटली मुझ पर बिलीव करेगी। You will not disappoint guys मज़ा आएगा।